हलो फ्रेंड्स वागते आक कमाई चैनल पर आज हम एकदम नए तरीके से इतना ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी जटपर से बनने वाला ऐसा नास्ता बनाएंगे जिसे आप हफ्ते में दो दिर जरूर बनाना पसंद करेंगी ब्रेकफॉस हो लेंच हो या डिनर हो आप कभी भी से बना के सभी परवार वालों को खिला सकते हैं सभी लोग को ये बहुत जड़ा भाएगा और साथ ही में एक मज़ेदार सी तीखी और चटपटी चटनी भी सेयर करेंगी जो इस नास्ते के स्वाथ को चार गुना बढ़ा देगी तो चलिए इस मज़ेदार से नास्ते को बनाना सुरू करते उससे पहले आप से छोटी सी रिक्वेश्ट है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगी जैसे वीडियो अफ्लोड कर पहले और आप हमारी आसान डेश्टी का फाइदा उठापा है सबसे पहले तो चलिए बनारा सुरू करते यहां पर देखिए एक बड़े साइश का बड़तर लेंगे और आप इसके अंदर हम क्या डालेंगे आईए आपको बता देते तो आप इसके अंदर हम डालेंगे सू अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और साथ ने जगा का नाम लिकना मत बूलिएगा यहां पर मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तमाल किया है अगर आपके पास मोटी वाली हो तो आप इसका भी इस्तमाल कर सकते बस आप इसको मिक्सी म हमारी मुश्किल से 50 ग्राम है और नाप में एक कफ है आप कटोरी से मजर्मेंट कर सकते अगर आपके पास इस तरीके का कफ ना हो लेकिन मजर्मेंट का खास खयाल लगना इस रेस्पी में तभी आपकी रेस्पी बहुत ही ज़दा तेस्टी और चरपटी होने के साथ साथ कम बनके तयार हो जाएगी यहां पर सूजी को मैंने टासर कर लिया है और इसके बार अच्वाइन जिसको हम इस तरीके से हथेली पर ले ले लेगे और अच्छे से मसल कर डालेंगे अज्वाइन डालने से बहुत अच्छा सा टेस्ट भी आएगा लुक भी आएगा और एक ज्यादा नहीं डालना है और अब हम इसके अंदर क्या डालेंगे आई आपको बता देते तो आप इसके अंदर हम डालेंगे दही अगर आपके पास दही ना हो तो आप इसकी जगा पर नीबू का रजबी डाल सकते या पर बिना दही डाले ही बना सकते लेकिन आपको थोड़ था बेकिंग पोड़ा या सोड़ा खा इस्तमाल करना होगा दही है तो खटी वाली है तो एक चमब चाहिए अगर हाई धाई खटी नहीं तो आप दो चमब डाल दीजिए अब सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे एक चमब से ज़रा खटी दही मच डालिएगा अगर नह ने एक ग्लास फानी लिया था जिसमें से मैंने तीन हिस्सा यूज कर लिया और एक हिस्सा हमारा बच गया है अब सूजी को हम फूलने के लिए टाइम लेंगे तीन से चार मिनट पर सूजी अच्छे से फूल जाएगी ततक हम सूजी को साइड में रख देंगे और दूसरा का पर कोई पैर भी ले सकते जो भी वर्तर लीजे थोड़ा सा भारी लीजिए जब हमारी कराही अच्छे से गरम हो जाएगी तब इसमें हम एक छोटा चमच और डालेंगे एक ग्रीन चिली अगर आपका बच्छा बहुत ज़रा च्छोटा है तो आप ग्रीन चिली को अगर आप पेस्ट नहीं कहाते तो आप स्कते अद्रग लसुत कि पेस्ट को और तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक नास्ते में यहाँ पेस्ट को डाल कर सारी चीजों को अच्छे से वापस से भूल लेगे ताकि प्याज भी हमारी जो कच्छी है उसका कच्छापन खतम हो जाए फिर इसके बाद हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टर्मरी पॉड़ा य यानि खटाई का इस्तमाल कर सकते हैं अब सारे मसालों को हम 10-15 से अच्छे से भूल लेंगे फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर जो हमने एक छोटा चमच लिया है अगर आपका बड़ा चमच है तो आप दो चमच ले स्वारी आदा चमच ले सकते हैं अब गाजर मास के अलू को करके इस तरीके से ग्रेट कर लिया है आप जाहे तो भैस करके भी सकते अलू को ठंडा करके कीजिए गरम आलू का इस्तमाल मत कीजिए ड़न अच्छा टेस्विनी आदर आए गा और इसके बांधरा नमी भी हो जाएगी फिर आपको रिश्मी मनाने में दिकत होगी तो यहां पर देखे इस तरीके से हमने दस से पंदा सेकंड अच्छे से आलू को भूल लिया है और सारे फ्लेवर अलू के अंदर विल्कुँ अच्छे से समागे तब इसके बार हमस्पे डालेंगे नमक तो नमक आपको अपने टेस्ट के कॉर्डिंग डालना है जितना अगर आप चाहिए तो पुदीरा भी डाउ सकते हैं अगर आपके पास कड़ी पता तो आप इसका भी इस्तवाल कर सकते हैं तो यहां पर धनिया डालने के बाद हम इसको दस से पंदा सेकंड वापत से कुख कर लेंगे इस से जड़ा में नहीं पकाना है नहीं तो हरा धनिय अगर आपको कुछ भी कम जाना लगे तो आप एट कर सकते हैं तो मैंने चक लिया है बहुत ही पर्फेक्ट सा चटपटा सा बन गया है अब इसको हम गैस की फ्लेम को बंद कर दिंगे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो जब तक है ठंडा हम इससे साइड में रखते ह टालेंगे ठोड़ा सा सिंबला मिर्च जो मैंने ग्रीवाला लिया है आप चाहे तो यलो वाले का भी इसत्माल कर सकते तो सिंबला मिर्च में पाया जाता है कैल्सियम वैसे तो वच्चे सब्चे सबजी खाते नहीं तो इस तरीके से नास्ते में छुपा के आप उनको भर फिर इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी गाजर जो मैंने लाल वाली लिए इसको ग्रेट करके लिए आप चाहे तो चोटे-चोटे टुकड़े करके भी ले सकते हैं यहाँ पर इसको अच्छे से मिला देंगे फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम मटर को बॉयल कर लिया है कच्छी मटर का इस्तमाल मत किजिएगा बॉयल करके करेंगे तो नास्ते को फटा फट बना पाएंगे तो यहाँ पर दैखे मटर को उबले में ैर्ले में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है 2-3 मिन में मटर बिल्कूँ अच्य जाती है अगर प्रसमटर का इस्तमाल कर रहे अगर आप पैकट वाली ले रहे तो आपको पार्च मिलाड लग जाएगा इसको बॉइल करने में तो यहां पर अभी तक हम ने इसके अंदर नमक नहीं डाला था तो अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट एकॉर्डिंग इसके इसमें डालना तो आप इससे क्रिप कर सकते हैं तो यहां पर देखिए इस तरीके से मैंने सारी चीजों को अच्छे से मिल कर लिया है फिसके बार हम इस पर थोड़ा सा सूंदर सा लूग देने के डालेंगे जीरा बस एक से दो चुटकी और इसको अच्छे से मिला ल तो मुल्ल ए वह सबस्क्राइब करने सब्सक्राइब है असका बिर्बादा ना के अकॉर्डिंग नमक थोड़ा सा चाठ मसाला हाफ टीस्पून तक जाएगा अगर आपके पास चाठ मसाला ना तो आप इसकी जगह पे ड्राय आमचूर पॉर्ड़ा यानि खटाई का इस्तिमाल कर सकते या फिर नीबू का रस डाल सकते या फिर इमली का पल्प भी डा सकते तो इसमें हमें मीडियम साइच का टमाटर डाल देंगे जो लाल टमाटर होंने चाहिए ना इसके बीद निकालेंगे और अब इसके बास में इसमें इंपोर्टन चीज़ डालेंगे जुचटनी के टेक्च्चर को बढ़ाने के सास्थ ता फ्लेवर को दुगना कर देगी व जादा पानी का इस्तमाल लही करना है डियर, तो यहाँ पर देखे चट्टनी को मैंने पीस लिया है, कितना बड़ी हाँ सा हरा हरा सा कलर आया है, जाधा पानी का इस्तमाल लहीं किया था, बिल्कुल गाडी-गाडी सी पीस ही है, अब इसको हम निकाल लेंगे, अब आप चाहे तो इसको ऐसे भी इंज्वाई कर सकते हैं, बहुत ही बहतरीन टेस्ट है इसका, लेकिन मैं इसके उपर लगाऊंगी तड़का, जिसके वज़े से इसका जो लुक है वो भी बढ़ जाएगा, टेस्ट भी बढ़ जाएगा, तो तड़का लगाने के लिए मैंने इसके अंदर क्या-क्या अट किया है तड़के में, मैं आपको बता दूँगी, उससे पहले मैंने एक चमज तेल को अच्छे से गरम कर लिया है, जब हमारा तेल बिल्कु अच्छे से दुआदा गरम हो जाएगा, तब मैंने लिया है थोड तड़का समय लिया है कस्तूरी में थी, आप इन सब को डाल देंगे, ऐसे से चटकने देंगे, जब यह चटक जाएगे तब इसमें लाश में थोड़ा इसी हिंग डाल देंगे और इसको वापस से चटका लेंगे, और इस तरीके से चटनी के अंदर एड़ कर देंगे, तो तो चलिए इसको साइड में रख देते और नास्ते की तरफ बढ़ते हैं तो फ्रेंड आगे है गैस की तरफ यहां पर देखे मैंने एक पैन लिया है ना इसमें घी डालेंगे ना बटर डालेंगे ना ही ओलेंगे जब हमारा पैन अच्छा से गरम हो जाएगा तब इसमें हम टेस्क एक नामक डालेंगे नामक आपने टेस्क एक डालना जतना काते हैं तो दूदाइशा चाथ मसाला और कोई मसाली नहीं जाएंगे और अब भी सारे अधा धनिया डालेंगे एक आप चाहे तो पुदिना भी डाल सकते हैं और फिर इसके बार हम इंश में थोड़ा सा लालेंगे लमसम आधा चम्मस तक बस इससे जड़ा नहीं इससे कम नहीं और अब हम सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे यह देखिए और जब यह बिलकूँ अच्छे से मिल जाएगा तो थोड़ा सा इसके अंदर जीरा डालेंगे तो जीरे को में कच्छा ही डालना है आब इसके बाद लाश्ट में हम इसमें एक चुटकी हिंग डालेंगे हिंग डालनें से बहुत ऐच्छा सा फ्लेवर भी आ एका खुस्बू भी आएगी तो यहाँ पयाब हम गास के फ्लेम को मीडियμε कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसके अंदर 77 डालेंगे जो मेह ब बड़ा कफ है तो आप आधा कफ लीजेगा बस आधा कफ सूजी से बहुत ही मज़े की रेस्ट्री बनेगी तो यहां पर देखिए इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा डाल के इसको मिलाते जा रहे हैं तो यहां पर जो हमारी सूजी थी जो वेट ने मुश्किल से 50 ग्राम थी अगर आपकी फैमली बहुत ज़रा लंबी है तो आप इसमें सूजी की माता को बढ़ा सकते हैं यहां पर हमें सूजी को इस तरीके से अच्छे से पकाना है ताकि यह बिल्कुर अच्छे से पक जाए और इस तरीके से पैन जब छोड़ने लगेगी तब हम इसको अच्छे स क्योंसे मिलाते हुए इस तरीके से गैस के फ्लेम को बन कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो चली हमें आपको चेकट करके दिखाती हुए कैसे पता ही यह ते लेगा कि आपकी पकी है सूजी यह नहीं यहां पर इस तरीके से घरब में हाथ को बचा के औ अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो चलिए इसको ठंडा कर लेते हैं जब तक हम इसे साइड में रखेंगे दूसरा काम करेंगे तो फ्रेंड पास मिनट हो चुका है सारे फ्लेवर बिल्कुर इसके अंदर समा गये हैं अब हम क्या करेंगे यहां पर हम ले इस तरीके से छन्ना अगर आके पास यह ना हो तो आप इस्टीमर भी ले सकते हैं और छन्ने में अब हम इसके उपर लगा देंगे थोड़ा सो आईल आप घियो बटर भी लगा सकते हैं जिससे क्या होगा हमारा नास्ता बिल्कुर भी चिपकेगा नहीं और इसे अच्छे स ग्रीस कर लेना है आप चाहें तो यह काम फिंगर से भी कर सकते हैं अगर आपके पास ब्रस ना हो तो तो फ्रेंड आप हमारी यह मज़िदासी रेस्पी कहां से देख रहे हैं जल्दी से बता दीजिए ताकि मैं आपको कमेंड में धन्यवाद दे सकूँ तो यहां पर देंगे तो यहां पर हमें दो चमच बैटर को रखना है देखिए बिल्कुल आराम से रेस्पी बन जाएगी बिल्कुल क्यों आपको घबडाने की जुरुरत नहीं है तो देखिए जब इस तरीके से बना लेंगे तो यह हमारा चटपटा आलू अला मसाला है इसको हम इस त तरीके से पहले गोला बना लेंगे और फिर हम इसको चप्टा कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से तो यह नास्ता बहुत जारा टेश्टी होने के साथ साथ बिना तेल का है और आपको खाके मजा आ जाएगा अब हम वापस से एक चमच बैटर को इस तरीके से फैला कि यह देखिए तो अगर आपके पास श्टीमर हो तो आप इसको श्टीम भी कर सकते लेकिन बहुत साए घर में नहीं होता है तो मेरे पास भी नहीं है तो मैं कैसे से स्टीम करूंगी चलिए आपको बताते हैं तो चलते हैं बनाने के प्रोसस की तरफ डियर यहां पे देख कि यहां पे आपको बार बार खोल के देखने की गलती नहीं करनी है और यहां पी आपको छेकंपा εν कि यहां पको gradually लीए है तो चलिए पांच मिन्त के बार चेक करेंगे तो फ्रैंड यहां पे देखे सूजी इसनी ठंडी हो गई कि हम से चूपा रहे हलकी सी गुनगुनी है बहुत ज़्यदा गरम नहीं है अब हम अपनी हथेली पर थोड़ा सा ओल डाल देंगे आप घियो बटर भी ले सकते और इस तरीके से हथेली को ग्रीज कर लेंगे और अब इसको हम दस से पंदा सेकंड मसलेंगे मसले से दो फायदे हों करना है वह आपको खतम करना है नहीं तो क्या होगा जब भी आप सुझी का नास्ता बनाते वह पटने लगता है जिसका कारण यह कि आप अच्छे से मसलते रहें तो देखिए इस तरीके से मसल मसल के मैंने विलकुल गुदे हुए आटे के पॉर में इसको ले आई हूँ और इसकी साइडों को में पतला करना है बीच को मोटा रखना है यहां पर जो आलू का मसाला था उसमें से हम थोड़ा सा मसाला ले लेंगे और इसके बीचों बीच में इस तरीके से रखेंगे और यहां पर हम इसको इस तरह से दबाते हुए अंदर से बंद कर लेंगे यह बहुत ही आसान रेस्पी है, आप इसे बना के श्टोर भी कर सकते हैं, और इस तरीके से हम इसको बंद करने के बाद चप्टा कर लेंगे, तो आप इसे किशी भी शेप का बना सकते हैं, मैंने इसको इस तरीके से प्यारा सा शेप दिया है, जिससे सुन्दर सा बहुत ही प्या तो फ्रेंड देकिये इस तरीके से मैंने बढा לिया है बाकी में बात नहीं बनाऊंगी अप चलते हैं इसके बनाने की प्रोसर्स की तरफ डिये sieht amended कराही में मैंने थोड़ा सा थेल लिया आप चाहे तो इसे डी फ्राएबी कर सकते हैं मैं इसेano फ्राइब करूंगी तेल को विल्कुल अच्छ से गरम कर लीजिए अगर आप चाहे तो इसकी जगा पे कोई और वर्तन भी ले सकते लेकिन जो भी वर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए और इस तरीके से हतेली को उपर रखेंगे अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही तो समझ नाच्ट से गरम होचुका है जब हमारा लिजए तरीकार नाच्ट को विल्कुल अराम से अंदर देंगे पठकेंगे विल्कुल भी नहीं तो यहां पे आपको ख़याल यह रखना है कि इस नाच्टे को बनाते समय आपको जो गैस का फ्लेम है मीडियम रखना है हाई फलेम पनाना है और दूसरी बात ये गल्ति आपको नहीं करनी कि डालते ही तुरंट पलटने की गल्ती मत कीजिए दो मिनट के लिए पकने दीजिये और दो मिनट के बाद हम इसको टरंड करेंगे यहां पर आपको ख्याल यह रखना है कि इसे हाई फिल में पर नहीं बनाना है आपक को पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है क्योंकि अंदर की स्टफिंग भी पकी हुई है और सूजी को भी हमने पका के ही लिया है तो चलिए दो मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको एक साइड से पकते वे अब इसको हम हुँ आप चाहिए तो छोटे चमच की साहिता से भी कर सकते है यूँकि एक साइड अभी है तो इस तरीके से देखे कितना प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है तो आप इसको हम दूसर साइड भी दो मिनट पकाएंगे तो इसको बनने वे चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसके सामने समोसा को चोड़ी को भूल जाएंगे बहुत ही ज़धा हेल्दी है आप इसे बच्चों के टिफिन वाक्स पर पदी के लेंच वाक्स में दे सकते हैं और जब भी आपको छोटी बोटी भूटी भूख सता है तो आप सबजी रोटी बनाने का दिल आपक खा सकते हैं तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करते हैं तो फ्रेंट दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइट से भी पकते हुए यह देखिए दोनों ही साइट से कितना प्यारा सा कलर आ चुका है कितने अच्छे से गोल्डन हो चुका है बहुत जदा मैंसे काला नह तो चलिए इसको सर्फ करके आपको इसका फाइनर जड़ दिखाते हैं उससे पहले हम अपना दूसा नास्ता भी चेक कर लेते हैं वो पक गया होगा तो फ्रेंट पार्स में ठो चुका इसको पकते वे चलिए खोल के देख लेते हैं कि ये कुख हुआ है या नहीं तो ये देखिए बिल्कु अच्छा से कुख हो गया है अब इसको चेक करेंगे चेक करने के लिए इस तरीके से नाइफ को हम इसके अंदर डालेंगे अगर का लेंगे हलका सा गुनगुना होगा तभी हम इस तरीके से नाइफ को हलका हलका सा लगाएंगे और इस तरीके से हम इसको पॉलेट लेंगे तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा यूंकि हमने इसके अंदर ऑईल लगाया था अब मैं आपको इसको सर्क परके इसका फाइ तो जब भी नास्ता बनाएंगे चटनी जरूर बनाएंगे इसके वे गारंटी रहती हो बहुत जड़ा सौक्ट है अंदर से बिल्कुल अच्छे से स्टफिंग फैली हुई है और खाके मज़ा आ जाएगा जो लोग डायटिंग कर रहे हैं उनके लिए यह वाला नास्ता मैं आपको दूसरा वाला दिखाती हूँ तो यहां पर देखिए यह हमारा दूसरा नास्ता है इसको भी सर्फ कर लेते हैं तो यहां पर देखिए इस तरीके से इसको मैंने सर्फ किया है केचप के साथ और अपनी चटनी के साथ तो अगर आप बच्छों को वाला नास्ता द के से क्रिस्टी बने हैं अब मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी यह देखिए श्टफिंग कितने बराबर से फिल है इसके अंदर और इस वाली चट्टी के साथ खाके आपको मज़ा आ जाएगा अगर आप बच्चों को सर्फ कर रहे तो केचप के साथ सर्फ कीजिए तो कैस आपने जगा का नाल लिखना मत भूलिएगा कि आप हमारी मज़िदासी रेस्पी कहां से देख रहे तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है मैं जा रहे हैं से जॉआ करने आप भी बनाईए खाईए अपनी फैमिली वालों को खलाईए और ऐसी बें कुछ भी अच्छ